नमस्कार दोस्तों आप सबको मेरी और एक नए वीडियो पर स्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आमला की बेनिफिर्स के बारे में हमारे सरीर के लिए, हमारे बालों के लिए, हमारे स्कीन के लिए कितना फाइदमेंथ होता है आमला आज हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे दोस्तो आमला एक ऐसा फल है जिसे ओसदी गुण से भरपूर माना जाता है इस फल को विटामिन C, केलसियम, फर्स्पोरोस, प्रेशियम, आरन, केरेटिन, आधि से भी भरपूर माना जाता है दोस्तो आमला हमारी सरीर को हेल्दी रखने में काफी मदद भी करता है हलाकि खटा होने के कारण कई लोग आमला को खाने में समिल नहीं करते है लेकिन इसके सेवन से कहीं बिमारियों को दूर किया जा सकता है आयुर्वेद के अनुशार भी इस फल को कहीं बिमारियों के लिए रामबान का इलाज माना जाता है आमला खाने के बारे में अज हम ऐसे कुछ महत्फुट जानकारी इस वीडियो के जरीए आप लोगों को देंगे जिसके बारे में आपको भी जरूर जानना चाहिए तो फ्रेंट्स चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो जिस तरह से सहत के लिए आमला एक बहतरिन फल माना जाता है ठीक उसी तरह से हमारी बालों के लिए भी फाइदमन है दोस्तो अगर अप लोग आमला का हैरोईल आमला का ओयल अपनी बालों पर लगाते हैं तो ये हमारी जो बाल को घना बनाता है, काला बनाता है, मुलायम बनाता है और इसके साथ साथ ये हमारी बाल को जड़ने से भी कम करता है और ये हमारी बाल को हेल्दी भी रखता है दोस्तो इसमें वाटामिन सी है जो कि आप सब को पता होगा वाटामिन सी कितना जरूरी होता है हमारे हेल्थ के लिए हमारे ओल आवर बोडी के लिए तो इसमें वाटामिन सी है जो कि हमारे बाल के लिए भी बहुत फाइदे मंद है अगर आप लोग रेगुलर इसका सेबन करते हैं या फिर इसका जो तेल बनाकर अपनी बालों पर लगाते हैं या फिर नारेल तेल में मिलाकर इसको लगाते हैं या फिर इसको एक पेस्ट बनाके हैर पर एक पेक की तरह हैर पेक की तरह लगाते हैं तो भी आप लोगों को ये आपकी चुबाल को मुलाएं बनाने में बहुत मदद करेगा। इसके लिए इन दिनों आप लोगों को यानि की सर्दियों के दिन आप लोगों को हलका गरम पाने के साथ सेवन करने से इसका बहुत फाइदा मिलता है। इस मिच्रण की सेवन से मुँका, खटापन, साथ-साथ कफ और बहुत सरे परिशनिय से आप चुटकरा पा सकते हैं दोस्तो आमला में वेटामिन सी प्रचूर मातरा में पाया जाता है और वेटामिन सी हमारे तोचा के लिए कितना फायदमन्द है ये सब को तो पताई होगा दोस्तो वेटामिन सी हमारी बोड़ी से फ्री रेडिकल्स को रिमूव करता है और इसके साथ साथ ये हमारी तोचा क्यों बेदाग बनाता है सुन्दर बनाता है और ग्लोइंग बनाता है दोस्तो वेटामिन सी हमारी बोड़ी जो है रिश्टोर नहीं कर पाता इसलिए हमें डेली बेसिस पर वेटामिन सी इंटेक करना पड़ता है यानि कि डेली बेसिस पर हमें वाइटामिन सी लेना पड़ता है दोस्तो अगर दिन में आप लोग एक बार एक आमला भी लेते हैं तो ये आपकी बोडी को प्रचुर मातरा में वाइटामिन सी प्रोवाइड करता है और अगर आप लोग डेली मातरा में लेते हैं को हैल्थ भी हेल्थी रहेगा इसके साथ प्रेंट प्रिंपल्मपें तो भी сильंखों करने लगेगा डाग करें आधी के अगर दागने में उख्याहत वह सेstringsगूー आप लिक्ते में संद सेटीते के लाख सुरधियों फ़ेंगे सेट्ट को सबस्क्राइब कीजिए और नीचे कमेंट करके बताएए आप लोगों को वीडियो कैसा लगा तो फ्रेंट्स मिलते हैं